नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गवरो अग्रवाल और स्वागत है आपका इन्फो टॉक्स पे तो दोस्तों आज का वीडियो हमारा वीडियो एडिटिंग का एक सौप्वेर जो कि हम पीछे भी एक वीडियो इस पर बना चुके हैं उसके बारे में हैं उसमें काफी सारे फीचर तो वो सारे फीचर्स उसके अंदर कवर नहीं हो पायाथ है तो आज मैं कर्ने वाला हूँ सके बहुत सारे कमाल के फीचर्स तो इस वीडियो को लास सब्सक्रेंगी के लेगा वरना आप पूई नब फेटर समåं कर देख देंगे और अगर आपने लास वीडियो में नहीं द तो उसको तुरं सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दवाईए जिससे की आने वाले टाइम में जो भी वीडियो आने वाले हैं वो सारे आपको नोटिफाई हो जाएंगे तो इसके बारे में और जानने के लिए आये चलते हैं मेरे कम्पूटर स्क्रीन पर आज हम सीखेंगे एक्टिव प्रेजेंटर के बाकी सारे बचेवे ऑप्षिं लास्ट वीडियो में हमने चीखा था कि एक्टिव प्रेजेंटर का यूज करके किस तरह से हम वीडियो है record video record video पे हम guys click करेंगे तो यह हमारा active presenter का screen चला जाएगा और एक चोटा सा window open हो जाएगा और मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे आप इस पे record window पे click करिए तो यह देखे यह पूरा हमारा active presenter का screen चला गया यह चोटा सा window आ गया जिसमें बता रहा है full screen और custom screen तो guys custom screen का मतलब यह होता है कि custom screen जाजे ही मैंने किया तो यह एक line आ गई इससे मैं वो screen area select कर सकता हूँ जितना screen area मुझे आपको दिखाना है मतलब आपको अपने video में किसी को भी दिखाना है वो screen area मैं इसमें select कर सकता हूँ उसके अलावा guys इसमें option होते हैं आप webcam भी add कर सकते हो तो यहां पर अगर आपका webcam नहीं है तो यह webcam no webcam device दिखाएगा अभी मैं जिस computer से आपको करके दिखा रहा हूँ recording उसके अंदर webcam activated नहीं है दूसरा है audio का option तो audio option के अंदर भी आप यहां पर click कर सकते हैं और इसके अंदर audio आप disable भी कर सकते हैं अगर माली जी आप recording करने जा रहे हैं और audio आप नहीं चाते हैं उसमें record करना screen capture करना तो आप audio record off कर सकते हैं otherwise आपका audio device install होगा तो इसके अंदर वो आपको audio का option दिखाएगा audio के variations दिखाएगा and simple कुछ नहीं करना है आपको आप click कर देंगे record के एक चीज़ और है guys इसमें lock to application का feature है lock to application में आप जो जो application इससमें open है उनमें से कोई भी select कर सकते हैं जैसे अभी इसमें सिर्फ Chrome browser open है तो उसी को दिखा रहा है अगर मैं और भी applications चला देता हूं और को software आप capture करना चाते है तो आप उसको log कर सकते हो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि आप मान लीजिए software का जो आप recording कर रहे हो उसके साथ आप बीच में कहीं और भी switch करते हो तो वो user को नहीं दिखता है उसको खाली software का screen ही दिखता है बाकी चीज़ें उसको नहीं दिखती है तो यह मैं नहीं select करूँगा गाईज और आप हम इस पर करते है record और recording पर क्लिक करते हैं यह webcam और audio मैंने क्या हुआ है क्योंकि यह already मेरे दूसरे computer से मैं दूसरे computer पर connect हो करके आपको recording दिखा पा रहा हूं तो हम recording पर क्लिक करते हैं नहीं तो अगर उसमें sound आएगी तो फिर वो instruments create करेगी आपको जो मैं voice बोल रहा हूं उसके अंदर interference होगा तो हम यहां पर recording पर simple है बिल्कुल क्ल यह पूरा मेरा screen capture हो रहा है guys आप अगर YouTube का channel बनाना चाहते हैं तो सबके पास email का email ID होता है नहीं है तो आप तुरंद उसको बना लीगे और आप YouTube.com पे आने के बाद आपको अपने उसी email ID से login करना है और अगर आप दूसरे email ID से login है तो यह option होता है switch account का उससे आप दूसर करने के बाद simple कुछ नहीं करना है customize channel पर click करना है इसमें आपे हमे channel art डालना है यहाँ पे हमे logo डालना है और कुछ add section है उसके अंदर मुझे कुछ और details डालनी है और simple now my channel is ready यहाँ पे आपको दिख रहा है video manager video manager पर हम click कर देंगे guys you are ready to upload your video on your new youtube channel तो आपने देखा कितना simple है youtube channel बनाना इस तरीके से हम किसी भी चीज की recording कर सकते हैं जैसे मैंने आपको भी एक youtube channel बनाने की recording दिखाई उसी तरह से आप किसी software की किसी अगर आप कोई training center है आपका आप कुछ content पढ़ाना चाहते हैं तो आप उसकी powerpoint की slides दिखा सकते हैं आप इसके अंदर word note दिखा सकते हैं notepad दिखा सकते हैं anything you can show and teach through this and you can create a recorded video और आपने tutorials बना सकते हैं तो there are so many things which can be done तो इसमें और आगे हम लोग देखते हैं इसको अगर आपको end करना है जो recording इसके अंदर चालू है तो उसके अंदर दो options आते हैं तो पहले तो एक option यहां आप देखेंगे नीचे इसके अंदर आपकी नीचे taskbar में यहां पे आपको दिखेगा यहां पे active presenter चल मेरा जो recording थी यह बंद हो गई और आप देखते हैं इसके अंदर next क्या होगा अब यह देखे यह हमारा open हो गया जो recording हमने अभी की है वो यहां पे आ गई है और हम इसको एक बाद play करके देखते हैं गई यह देखिए हम इसको play कर रहे हैं यह मेरी timeline चल रही है यह मैंने अप किस तरह editing करनी है किस तरह timeline manage होती है आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका link आप से share कर दूँगा तो आप वीडियो देखिएगा पहले इस वीडियो से पहले otherwise आप इसको edit नहीं कर पाएंगे आपको दिक्कत आईगी edit करने में guys तो यह देखिए recording चल रही है म है इसको guys आप देख रहे होंगे कि यहां पर यह हमारे recording है जो अभी हमने YouTube चैनल बनाने का एक चोटा सा आपको वीडियो बनाया और उसमें दिखाया तो इतना simple है इसको record करना उसके बाद आप इसको जाकर के यहां से save कर लेंगे save करने के बाद मैंने बताया है कि किस तरह स हम वीडियो को export करते है उसके लिए active presenter का जो मेरा पिछला वीडियो है उसको आप देख लिजेगा जरूर उसमें मैं इसमें ज्यादा details में नहीं जाओंगा क्योंकि इसमें हमें और भी चीज़ें cover करनी है likewise we can record our screen और इसके बाद जो record हो करके MP4 वीडियो आता है उसको आप और भी दूसरे वीडियो के साथ merge कर सकते हो यह भी मैंने आप लोगों को उस वीडियो के अंदर दिखाया है तो let's move ahead और भी इसके अंदर options हैं जो हमें देखने हैं तो हम उन options को देख लेते गाई तो मैं इसको close कर रहा हूँ मैं इसको save नहीं कर रहा हूँ guys next option is record software simulation तो guys record software simulation क्या करता है क्या difference है video और software simulation में कोई भी guys difference नहीं है बस करता क्या है कि software simulation record करने के अंदर यह slides create कर देता है अलग-अलग फिर उन slides को हमें join करना परता है और फिर उसके accordingly हम work कर पाते हैं जहां पर आप कुछ click करेंगे वहां पर यह slide break कर देगा और next slide create कर देगा इस तरह से बहुत सारी slides create कर देता है तो एक बार उसको फटाफट देख लेते हैं quick review तो again मैं उसी तरह से recording पर click कर दूँँगा और recording start हो जाएगी guys recording हो रही है same YouTube का जो channel था उसके हमने click किया है यहां पर हम analytics पर click कर देंगे क्या record हुआ और वो कैसे जो कि मैंने आपको पताया slides में record हुआ कि नहीं हम इसको करेंगे फिर से control end and that will stop guys आप देखेंगे आप पिछली बार एक video record हुआ था पर यहां पर देखें इस बार slides बन गे जितनी बार मैंने click किया उतनी बार slides बन गे 10 slides बन गे तो next जो option है उसमें हम move करते हैं guys बाकी सारी कीज़ें same है बाकी सब same work करते है next option इसमें guys आता है responsive project जैसे UI UX designing से related है या software industry से related है वो लोग जानते ही होंगे responsive मतलब होता है कि एक particular हमारा screen है वो अलग-अलग screen sizes पे automatically adjust कर जाता है जैसे कि आप info talks की website open करके देखते हैं तो that is a responsive website why because आप उसको mobile पे open करेंगे तो mobile पे उसका size चोटा नहीं होगा वो अपने आपको adjust कर लेगा content उपर नीचे हो जाएगा जिससे आपकी visibility easy रहे यहाँ पे responsive के अंदर यह है कि अगर आप कोई ऐसी recording करने जा रहे है जिसमें अलग-अलग screen size का use होना है बीच-वीच में तो you can change it from here तो इसलिए यह responsive है और इसके अंदर responsive में देखिए maximum बहुत जादा आप इसको expand कर सकते हो देखिए minimum यहाँ पे mobile का screen आ गया आपका 375 into 522 तो यह अलग-अलग options है तो last जो हमारा option है वो हमारा screen size है जो कि हमारे laptop या आजकल के जो monitors है उनमें होता है तो this is responsive responsive में अगर आपको बीच में ही switch करना है अलग-अलग sizes के अंदर so you can use this particular option तो इसको भी बंद करते हैं आगे देखते हैं next option इसके अंदर है import powerpoint का अगर आपकी powerpoint slide powerpoint slide सभी लोग जानते होंगे जो office यूज़ करना जानते हैं Microsoft office में PPT बन जाते हैं powerpoint slide अगर आपको क्या powerpoint slide बना हुआ है तो उसको हम इसमें import करके video में convert करके कर सकते हैं आप इसको देखेंगे कि कितनी असानी से होता है तो let's start this हम click करेंगे import powerpoint पे अब मैं कुछ simple powerpoint आप लोगों के लिए लेके आया हूँ and I'll just select it and it will be automatically imported तो यह यहाँ पर देखेंगे दिखा रहा है कि इसके अंदर इतने slides हैं 11 slides हैं import slides as background अगर मैं import slide as background करूँगा तो background की तरह इंपोर्ट हो जाएगा मैं उसमें कोई changes नहीं कर सकता है image की तरह से तो मैं इसको object की तरह ही import करूँगा और मैं इसको ok कर देता हूँ गया कि तरह सकता हैं उसे उ्परावड बाता है तो गाइज इस तरह आपने देखा कि किस तरह से एक्टिव प्रेजिंटर के अंदर हम इतने सारे काम कर सकते हैं वो भी ये software बिलकुल free of cost शाहिए free of cost version है आपको अगर इसके further इससे भी ज़्यादा इसमें features हैं तो बहुत ज़्यादा features इसमें और भी आगे हैं उनका अगर आपको यूज करना है तो आप इसका paid version लें otherwise जितनी चीज़े मैंने आपको दिखाई इसमें जात अच्छी ये cover हो जाती है और आपको paid version की अभी ज़रूत नहीं है मान लीजिए आपको in future ऐसी कोई चीज करनी है जो इसके अंदर होती है और वो paid लेना पड़ता है तब आप ले सकते हैं otherwise everything you can do in this software in its free version तो hope आप लोगों को ये video अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो उसको definitely like करिए और share करिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने friends से जिससे की उनका भी इसके अंदर benefit हो सके और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो तुरन सब्सक्राइब करिए because और भी videos मैं लेके आने वाला हूँ वीडियो सिरीज के अंदर और भी काफी काम के videos मैं लेके आने वाला हूँ और अगर आप subscribe कर लेंगे और bell notification पे click करेंगे तो आपको उस वीडियो की information immediately मिल जाएगी आप उसको miss नहीं करेंगे तो आज के वीडियो में guys इतना ही मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए keep learning, keep growing